मंगलाताई ठक कांग्रेस तालुका अध्यक्ष हिंगणघाट की ओर से मंत्री बाला साहेब थोरात को निवेदन सौंपा गया। महाराष्ट्र और भारत के कई मंत्री, विधायक और पदाधिकारी उपस्थित थे। पिछले कई वर्षों से गांव में कोई गांव सर्वेक्षण नहीं किया गया। हजारों वर्षों से लोग ग्रामीण क्षेत्र में बस रहे हैं। गांव में उनके घर उनकी पैतृक संपत्ति है, लेकिन वे घर की एक टैक्स रसीद के हकदार है। टैक्स रसीद क्या है? अतिक्रमण पर रहने वाले या गाड़ी चलाने वाले व्यक्ति को टैक्स रसीद भी मिलती है। चूँकि भारत एक कृषि प्रधान देश है, यहाँ बड़ी संख्या में लोग खेती व्यवसाय करते हैं और सभी खेती व्यवसाय के रहते ग्रामीण क्षेत्रों में रहते हैं। तो क्या यह किसान और मजदूर वर्ग पर एक तरह का अन्याय है? सात बारह की तरह आपको अपने स्वामित्व के सात बारह के रूप में उसी तरह से आखिर पत्रिका के कार्यक्रम को लागू करना चाहिए। आज स्वर्गीय इंदिरा जी का हुतात्मा दिवस है और इंदिरा जी का सपना था कि गांव में रहने वाले हर जरूरतमंद परिवार को उसका सही घर मिले। उन्हें सात बारह पर परिवार के प्रत्येक वारिस का नाम शामिल किया ताकि उनको परेशानी का सामना करना न पड़े। इसके अलावा किसी भी कानूनी मामले के लिए टैक्स रसीद स्वीकार नहीं की जाती है। यदि आप शहर जैसे गांवों में लोगों को प्रॉपर्टी कार्ड देते हैं तो मजदूर कानूनी मामले और ऋण जैसी सुविधाओं का लाभ उठा सकता है। हर 10 साल में शहर का सर्वेक्षण करने के कानून में प्रावधान के बावजूद पिछले 40 वर्षों से गांव का सुधार नहीं हुआ और गांव का कोई शहर सर्वेक्षण नहीं किया गया है। कोई कानूनी प्रमाण में इसका लाभ नहीं उठा सकते हैं। सरकार को इस योजना को उप विभागीय अधिकारियों, तहसीलदारों, पटवारियों के माध्यम से लागू किया जाना चाहिए। हिंगणघाट से रवि एनोरकर की रिपोर्ट, INBCN news, nagpur.